दोस्तों, किसी शायर ने मौत को क्या खूब कहा है, ज़िंदगी में दो मिनट कोई मेरे पास ना बैठा, आज सब मेरे पास बैठे जा रहे हैं। कोई तोहफा ना मिला आज तक और आज फूल ही फूल दिए जा रहे हैं। तरस गए थे हम किसी एक हाथ के लिए और आज कंधे पे कंधे दिए जा रहे थे। दो कदम साथ चलने को तैयार ना था कोई और आज काफिल बन साथ चले जा रहे थे। आज पता चला कि मौत कितनी है हसीन है दोस्तों, कम वक्त हम तो यूं ही ज़िंदगी जिए जा रहे थे। ज़िंदगी में दो मिनट कोई मेरे पास ना बैठा, आज सब मेरे पास बैठे जा रहे हैं। इसी के साथ यूट्यूब के एक एग्जाम साइकिल के साथ आज हम मनोविज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चन के साथ आए हुए हैं। तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ और एक एक क्वेश्चन को हल करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, हमारा क्वेश्चन जो है स्क्रीन पे आ चुका है। तो हमारा पहला क्वेश्चन जो है स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, बच्चे की बुद्धि लब्धि 90 से 110 के मध्य है, वह है। किसी बच्चे की जो बुद्धि लब्धि 90 से 110 के बीच में जो पाया जाता है वह कैसा बच्चा, कैसा बालक कहलाता है? ए सामान्य बुद्धि का, बी प्रखर बुद्धि का, सी उत्कृष्ट बुद्धि का, डी प्रतिभाशाली बुद्धि का। तो दोस्तों, जो 90 से 110 के मध्य अगर किसी बालक का अगर बुद्धि लब्धि पाया जाता है तो सामान्य बुद्धि लब्धि में वो कहा जाएगा। वो कैसा बच्चा कहा जाएगा? वो सामान्य बुद्धि लब्धि का। तो हमारा ये आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? ए सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, बी प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, सी कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, डी कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। तो दोस्तों, बाल मनोविज्ञान के आधार पर प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, हमारा आंसर बी सही होगा। यही कथन हमारा सर्वोत्तम है, प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर तीन। तो दोस्तों, हमारा क्वेश्चन नंबर तीन है जो बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए लागू है? ए छः से चौदह वर्ष, बी सात से तेरह वर्ष, सी पाँच से ग्यारह वर्ष, डी छः से बारह वर्ष।
तो दोस्तों, बच्चे के लिए जो, बच्चों के लिए जो निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो लागू हुआ है वो छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए है। कितने वर्ष के बच्चों के लिए? छः से चौदह वर्ष के लिए, जो कि हमारा आंसर ए सही होगा। हमारा आंसर ए छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए लागू हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए ए अध्यापन विषय का, बी बाल मनोविज्ञान का, सी शिक्षा संहिता का, डी अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। तो दोस्तों, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। क्या ज्ञान होना चाहिए? इस चारों ऑप्शन में से देखते हैं हम कि अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का एक शिक्षक को। तो हमारा डी आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा बच्चों? डी। तो दोस्तों आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पांचवा, एक बच्चे की बुद्धि वृद्धि सॉरी वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? दोस्तों ए है मनोविश्लेषण विधि, बी तुलनात्मक विधि, सी विकासीय विधि, डी सांख्यिकी विधि। तो दोस्तों एक बच्चे की जो वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि होती है वो कौन सी होती है? विकासी विधि होती है। कौन सी विधि? विकासी विधि होती है। हमारा आंसर कौन सा सही होगा? सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। सामाजिकरण वह प्रक्रिया है जिसमें बच्चे और वयस्क सीखते हैं। ए परिवार से, बी विद्यालय से, सी साथियों से और डी इन सभी में से। तो दोस्तों सामाजिकरण वह प्रक्रिया है जिसमें बच्चे और वयस्क सीखते हैं, वो हमारा इन सभी में से है, वो इन सभी से है, परिवार से भी है, विद्यालय से भी है और संगी संबंधी और साथियों से भी है। तो हमारा आंसर इसमें डी सही होगा, इन सभी से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात करने से पहले इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।
ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे और भी बच्चों को और दोस्तों को ये वीडियो प्रोवाइड हो सके। तो चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। गार्डनर ने सात बुद्धि का अधिमान निर्धारित किया, इनमें से कौन सा नहीं है? जो गार्डनर महोदय थे वो सात बुद्धि का अधिमान निर्धारित किए थे, तो सातों में से जो तीन इसमें दिया है और एक नहीं दिया है, तो उसमें से जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सा नहीं है? ए स्थान संबंधी बुद्धि, बी भावात्मक बुद्धि, सी अंतर्वैयक्तिक बुद्धि और डी भाषात्मक बुद्धि। तो दोस्तों सातवां का जो हमारा आंसर है वो हमारा बी है, भावात्मक बुद्धि। कौन सा है? भावात्मक बुद्धि, जो हमारा आंसर बी सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। सहयोगात्मक राजनीति की श्रेणी, जो सहयोगात्मक राजनीति की श्रेणी होती है किस महिलाएं निम्न से संबंधित नहीं होती है? ए स्वीकार्यता, बी प्रतिरोध, सी क्रांति, डी अनुकूलन। तो दोस्तों सहयोगात्मक राजनीति की किस श्रेणी में महिलाएं निम्न से संबंधित नहीं होती है? तो वो होता है हमारा कौन सा? प्रतिरोध, जो हमारा आंसर सही है बी, प्रतिरोध नहीं है। जो महिलाएं निम्न से संबंधित नहीं होती है तो प्रतिरोध से संबंधित नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर नौ, यदि एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष तथा वास्तविक आयु चार वर्ष है तो उस बच्चे की बुद्धि लब्धि होगी। इसमें पूछा गया है कि कोई बच्चा है उसकी मानसिक आयु जो है पाँच वर्ष है तथा वास्तविक जो आयु है वह चार वर्ष है, तो बच्चे की बुद्धि लब्धि क्या होगी? ए एक सौ पच्चीस, बी अस्सी, सी एक सौ बीस और डी सौ। तो दोस्तों अगर बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष और वास्तविक आयु चार वर्ष है तो उसकी जो बुद्धि लब्धि होगी वो एक सौ पच्चीस होगी। क्या होगा? एक सौ पच्चीस, जो हमारा ए आंसर सही होगा। अगर मानसिक आयु ज़्यादा होगा वास्तविक आयु कम होगी तो बुद्धि लब्धि ज़्यादा होगा। अगर कहीं मानसिक आयु अगर कम होगा वास्तविक आयु अगर ज़्यादा है तो बुद्धि लब्धि हमेशा कम में आता है। तो इसमें जो है हमारा आंसर कौन सा सही है? ये सही है एक सौ पच्चीस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए इनमें से कौन सा उपागम नहीं है?
ए वार्तालाप कौशल, बी बहुविकल्पीय प्रश्न, सी परियोजना कार्य और डी मौखिक प्रश्न। तो दोस्तों हमारा जो दसवें का आंसर है वो हमारा बहुविकल्पी प्रश्न है। कौन सा है? बहुविकल्पी प्रश्न है। जो हमारा आंसर कौन सा सही है? दस का बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा था? जो मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है यह किसने कहा है? किस महोदय ने कहा है? A B N Jha, B Skinner महोदय, सी डेविस महोदय, डी वुडवर्थ। तो दोस्तों जो हमारा ग्यारहवें का आंसर होगा वो हमारा बी सही होगा, स्किनर महोदय ने। स्किनर महोदय ने मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान कहा था। तो हमारा आंसर कौन सा सही होगा? बी सही होगा, स्किनर महोदय। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ है ए मन का अध्ययन, बी आत्मा का अध्ययन, सी शरीर का अध्ययन, डी व्यवहार का अध्ययन। तो दोस्तों आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ व्यवहार का अध्ययन होता है, जो कि हमारा बारहवें का आंसर डी सही है। हमारा कौन सा आंसर सही है? डी सही है, व्यवहार का अध्ययन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम फिर। क्वेश्चन नंबर तेरह, हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगते हैं? कोई बालक है, छोटा बच्चा, वो किस आयु, किस उम्र में किसी अक्षरों को पहचानने लगता है? तो ए हमारा तीन वर्ष में, बी चार वर्ष में, सी पाँच वर्ष में कि डी छः वर्ष में। तो दोस्तों अगर बालक जो है अगर किसी अक्षर को पहचानता है तो उसकी उम्र जो होगा वो पाँच वर्ष होगा। कितने वर्ष होगा वो? पाँच वर्ष। जो हमारा आंसर तेरह का सी सही है, पाँच वर्ष में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धिलब्धि मापन के जन्मदाता हैं? A Stern, B Binet, C Terman, D इनमें से कोई नहीं। तो जो बुद्धिलब्धि के मानक के जो जन्मदाता महोदय हैं वो कौन है? तो हमारा जो है टर्मन महोदय जो है वो बुद्धिलब्धि मापन के जन्मदाता है। तो हमारा सी आंसर सही होगा। कौन सा? सी आंसर, टर्मन महोदय। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलेक्सिया यहाँ पे मिस प्रिंटिंग है, एलेक्सिया है। तो एलेक्सिया क्या है? ए पढ़ने की अक्षमता, बी लिखने की अक्षमता, सी सीखने की अक्षमता, डी सुनने की अक्षमता। तो दोस्तों ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अक्सर पढ़ने, लिखने, सीखने और सुनने जैसी अक्षमताओं के बारे में एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। परीक्षाओं में एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो इसमें पूछा गया है कि एलेक्सिया जो होता है वो कौन सा विकार है। तो दोस्तों एलेक्सिया जो हमारा है वो हमारा जो है पढ़ने की अक्षमता, पढ़ने की जो विकार होती है, उत्पन्न होती है, जो पढ़ नहीं पाते हैं, पढ़ने की अक्षमता होती है, वो एलेक्सिया के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? एलेक्सिया। तो हमारा जो है इसका आंसर सही होगा, ए सही होगा आंसर हमारा, पढ़ने की अक्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष कौन सा माना जाता है? शिक्षा मनोविज्ञान जो है उसकी उत्पत्ति किस वर्ष को माना जाता है? ए उन्नीस सौ सैंतालीस, बी उन्नीस सौ बीस, सी उन्नीस सौ चालीस, डी उन्नीस सौ ईस्वी। तो दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष जो है वो हमारा उन्नीस सौ ईस्वी को माना जाता है, जो हमारा डी आंसर सही है। कौन सा आंसर सही है? डी आंसर सही है, उन्नीस सौ ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखने से पहले दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलते हैं सत्रहवां क्वेश्चन हम देखते हैं फिर स्क्रीन पर। पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था किस आयु अवधि तक मानी जाती है? तो दोस्तों पियाजे महोदय का जो अवस्था, चार अवस्थाएं उन्होंने प्रतिपादित किया था, उसमें से जो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था है उसका एज पूछा है कि इसका जो एज है, आयु, वो कितने से कितने वर्ष तक मानी जाती है, अवधि तक होती है। तो जीरो से दो वर्ष, बी जो है दो से सात वर्ष, सी सात से ग्यारह वर्ष, डी ग्यारह से पंद्रह वर्ष। तो दोस्तों इसमें जो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था है हमारा ग्यारह से पंद्रह वर्ष, आंसर डी हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जड़ बुद्धि वाले बालक की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? जड़ बुद्धि वाले बालक की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? ए ग्यारह से एक सौ बीस, बी इक्यासी से एक सौ दस, सी इकहत्तर से अस्सी, डी इकहत्तर से कम।
तो दोस्तों, अगर जड़ बुद्धि का बालक है तो उसकी जो बुद्धि लब्धि होती है वो इकहत्तर से कम होता है। क्या होता है? इकहत्तर से कम होता है। हमारा आंसर कौन सा सही होगा इसमें से? डी सही होगा। डी आंसर सही होगा जो इकहत्तर से कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम फिर। गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? ए 150, बी 280, सी 390, डी 460। तो दोस्तों, अगर गर्भ में बालक है तो उसको विकसित होने में जो समय लगता है वो 280 दिन होता है। कितने दिन होता है वो? 280 दिन। हमारा उन्नीसवां का जो है बी आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही है? बी हमारा सही है, 280 दिन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नवजात शिशु का भार होता है ए छः पाउंड, बी सात पाउंड, सी आठ पाउंड, डी नौ पाउंड। तो दोस्तों नवजात शिशु का जो भार होता है वो हमारा सात पाउंड होता है। कितना होता है? सात पाउंड, जो हमारा बी आंसर सही है। बी का जो है बीसवें का बी आंसर हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस की तरफ। किस मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया था? A Pestalozzi, B Watson, C Stanley Hall, D James Sully. तो दोस्तों इक्कीसवां का जो हमारा आंसर होगा इसमें से वो हमारा पेस्टोलॉजी। जो पेस्टोलॉजी महोदय जी थे वो अपने तीन ही वर्ष के पुत्र के जो उनके तीन वर्षीय पुत्र था उन्हीं को लेकर के अध्ययन किए थे। तो हमारे जो मनोवैज्ञानिक पेस्टोलॉजी महोदय जी हैं वो अपने ही तीन वर्षीय पुत्र को लेकर के अध्ययन किए थे। तो हमारा आंसर इसमें से ए सही होगा, बीस इक्कीसवें का ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। बाईसवां क्वेश्चन, निम्न में से विकास की अवस्था है। ए गुणात्मकता, बी संख्यात्मकता, सी निश्चित आयु तक चलने वाली प्रक्रिया, डी शारीरिक अंगों में परिवर्तन का सूचक। दोस्तों इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नोट करते चलिए, इम्पोर्टेंट लगाते चलिए उसे। तो दोस्तों बाईसवें का जो हमारा आंसर है ये सही है, गुणात्मकता। क्या सही है? गुणात्मकता, ये हमारा आंसर सही। जो विकास की अवस्था होता है वो गुणात्मकता होती है।
तो दोस्तों, हम मनोवैज्ञानिक जो है, मनोविज्ञान के जो क्वेश्चन लाए हैं, ऐसे ही क्वेश्चन अच्छे अच्छे लाए हैं। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए, जिससे और भी लोगों के पास ये वीडियो हमारा पहुंच सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर तेईस, बालक का विकास होता है ए सिर से पैर की ओर, बी पैर से शीर्ष की ओर, सी दोनों ओर से, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, बालक का जो विकास होता है वो सिर से पैर की ओर होता है। कहाँ से होता है? सिर से पैर की ओर, पैर की ओर होता है। तो हमारा आंसर इसमें से ए सही होगा। तेईसवें का हमारा आंसर ए सही है। तो दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा चौबीसवां नंबर है, जो कि स्क्रीन पर उपलब्ध है। देखिए, बालक में संस्कारों का प्रारंभ कहाँ से होता है? कोई बालक है, उसमें जो संस्कार उत्पन्न होता है, वो प्रारंभ जो होता है वो कहाँ से शुरू होता है? तो आंसर हमारा देखिए इसमें ऑप्शन में, ए विद्यालय, बी परिवार, सी सिनेमाघर, डी खेल का मैदान। तो दोस्तों, बालक में जो संस्कार प्रारंभ होता है, कोई भी बालक हो, छोटा बालक, पहले वो परिवार से ही सीखता है कुछ। माता पिता, भाई बहन, दादा दादी, इन्हीं के मध्य रह कर के वो अपने परिवार के मध्य रह कर के धीरे धीरे वो प्रारंभिक जो अवस्था होती है उनको बालक की, उनकी संस्कारों का जो शुरुआत होता है वो परिवार से होता है। तो हमारा आंसर कौन सा सही होगा इसमें? बी सही होगा, परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। विकास के संबंध में गलत कथन है, इसमें पूछा गया है गलत कथन। ए विशिष्ट से सामान्य की ओर, बी सार्वभौमिक प्रक्रिया है, सी दिशा से दिशा सिर से पैर की ओर, डी वर्तुलाकार गति। तो दोस्तों, विकास के संबंध में जो गलत कथन है वो हमारा कौन सा है? विशिष्ट से सामान्य की ओर। तो 25 का आंसर हमारा कौन सा सही होगा इसमें? ए, विशिष्ट से सामान्य की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल के मैदान में कौन सा विकास होता है?
दोस्तों, ए जो है शारीरिक विकास, बी मानसिक विकास, सी सामाजिक विकास, डी उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों, खेल के मैदान में जो बालक खेलते हैं तो बालक में कौन सा विकास होता है खेल के दौरान? तो खेल के दौरान जो विकास होता है वो शारीरिक विकास भी होता है, मानसिक विकास भी होता है और सामाजिक विकास भी होता है। तो हमारा इसमें आंसर जो है छब्बीस का डी सही है, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईसवां नंबर, गर्भधान काल की अवस्था नहीं है। इसमें पूछा क्या गया है? गर्भधान काल की अवस्था नहीं, नहीं पूछा गया है इसमें। ए शैशवावस्था, बी डिंब, सी बीजकरण, डी भ्रूणावस्था। तो दोस्तों गर्भकाल काल की अवस्था जो है, गर्भधान काल की अवस्था जो है, जो नहीं है वो कौन सा हमारा इसमें से है आंसर? वो शैशवावस्था। शैशवावस्था जो है वो गर्भधान काल की अवस्था नहीं है। बाकी डिंब, बीजकरण, भ्रूणावस्था जो है गर्भ के अंदर, गर्भ में होता है। तो गर्भकाल अवस्था जो जिसे कहते हैं वो डिंब होता है, बीजकरण और भ्रूणावस्था, ये तीनों अवस्थाएं जो है गर्भधान काल की अवस्था में आती हैं। लेकिन इसमें जो शैशवावस्था है वो गर्भधान काल की अवस्था में नहीं आता। तो हमारा आंसर ए इसमें सही होगा। नहीं पूछा है तो इसमें हमारा आंसर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, गर्भ में संतान सर्वाधिक प्रभावित होती है। ए माँ के पोषण से, बी माँ के टीवी देखने से, सी आसपास पड़ोस से, डी पूर्वजों से। तो दोस्तों गर्भ में जो संतान सर्वाधिक प्रभावित होता है वो माँ के पोषण से होता है। किनसे होता है? माँ के पोषण से। हमारा आंसर इसमें ये सही होगा। अगर माँ जो है तंदुरुस्त है तो बच्चा भी तंदुरुस्त होगा, और माँ अगर रोगग्रस्त है तो बच्चे जो पैदा होंगे वो भी रोगग्रस्त ही होगा। तो जो संतान है गर्भ में जो संतान सर्वाधिक प्रभावित होता है वो माँ के पोषण से, खान पान पोषण से प्रभावित होती हैं। तो हमारा ये आंसर इसमें से सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। ए मन तथा शरीर का विकास, बी शरीर तथा हड्डियों का विकास, सी शरीर तथा हृदय का विकास, डी आत्मा तथा मांसपेशियों का विकास। तो दोस्तों, मानव जीवन की जो मनोभौतिक एकता है वो हमारा मन तथा शरीर का विकास कहलाती है। क्या कहलाती है? मन तथा शरीर का विकास, जो हमारा ए आंसर सही है। उनतीस का ए आंसर हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीस, दो से पाँच वर्ष की आयु कहलाती है। कोई बच्चा है जिसकी उम्र दो से पाँच वर्ष के अंतर्गत है तो वो बालक जो है वो किस आयु का कहलाएगा? ए जो है शैशवावस्था, बी बाल्यावस्था, सी उत्तर बाल्यावस्था, डी किशोरावस्था। तो दोस्तों, दो से पाँच वर्ष की आयु जो कहलाती है वो शैशवावस्था कहलाते हैं। क्या कहलाता है? शैशवावस्था। तो हमारा ए आंसर सही होगा इसमें। कौन सा? ए आंसर, शैशवावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है। जो गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है कौन सा अंग निर्माण होता है पहले सबसे? ए पैर, बी सिर, सी धड़, डी सभी का। तो दोस्तों, जो गर्भावस्था में जो गर्भ में सर्वप्रथम अंग निर्माण होता है वो सिर होता है। पहले क्या होता है? सिर का निर्माण होता है। तो हमारा बी आंसर इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बत्तीसवां क्वेश्चन जो हमारा है स्क्रीन पे। तो बत्तीसवां क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और कमेंट करिए दोस्तों। तो आगे चलते हैं हम बत्तीसवें क्वेश्चन की तरफ। बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? ए प्रौढ़ावस्था, बी शैशवावस्था, सी किशोरावस्था, डी बाल्यावस्था। तो दोस्तों, बालक के सिर एवं मस्तिष्क का जो सर्वाधिक विकास होता है वो शैशवावस्था में होता है। किस अवस्था में? शैशवावस्था में। बत्तीस का हमारा बी आंसर सही होगा।
बत्तीस का हमारा बी आंसर सही होगा, शैशवावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती है? ए 206, बी 230, सी 270, डी 320। तो दोस्तों 33 का जो हमारा आंसर है 270 होगा, जो हमारा आंसर सी सही होगा। जन्म के समय जो शिशु में हड्डियां पाई जाती है 270 पाई जाती है। तो हमारा आंसर कौन सा सही होगा? सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34। दोस्तों बीजावस्था कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 34 जो हमारा है कि जो बीजावस्था हो कहा गया है, किस उम्र में किस आयु के बच्चे को बीजावस्था कहा गया है? तो ए जो है 0 से 2 सप्ताह, बी 2 से 8 सप्ताह, सी 8 से 16 सप्ताह, डी जन्मजात। तो दोस्तों बीजावस्था जो कहा गया है वो 0 से 2 सप्ताह के बच्चे को, अगर कोई बालक 0 से 2 सप्ताह के अंदर जो पैदा हुआ है उसका उम्र जो है 0 से 2 सप्ताह है तो बीजावस्था कहा जाता है। तो हमारा आंसर कौन सा सही होगा? 34 का ए सही होगा, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। अगर कोई बालक है, बच्चा, नन्हा सा बच्चा है, वो अपने माँ को कब से पहचानना प्रारंभ कर देता है, किस उम्र से? ए छः माह की उम्र से, बी आठ माह के, सी नौ माह और डी तीन माह। तो दोस्तों इसमें जो आंसर हमारा डी सही होगा, तीन माह है। अगर कोई बालक तीन माह का है तो अपने बच्चे को जो है, जो उसका बच्चा है वो अपनी माँ को जो है अगर देख लेता है तो उसका अनुकरण करने लगता है, वो पहचानने लगता है। तो ये उम्र जो होता है तीन माह का, तीन माह का जो बच्चा होता है अपनी माँ को धीरे धीरे वो प्रारंभ कर देता है, पहचानना प्रारंभ कर देता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, बालक जमीन पर से अपने पसंद की वस्तु उठा लेता है, आपके अनुसार उस बालक की आयु होगी।
अगर कोई बालक है, नन्हा सा बालक, वो कोई ज़मीन पे कोई वस्तु पड़ा है जो उसे पसंद है, उसे देखता है, वो ज़मीन पर से उठा लेता है, तो आपके अनुसार वो बालक जो होता है कितने उम्र का होगा, कितने वर्ष का, कितने माह का होगा, किस उम्र का आयु का बालक होगा? ए है बारह से तेरह माह, बी पाँच से छः माह, सी तीन से चार माह और डी आठ से नौ माह। तो दोस्तों आठ से नौ माह, इसमें डी हमारा आंसर सही है। अगर कोई बालक आठ से नौ माह उसका उम्र है, आयु है, तो कोई वस्तु अगर ज़मीन पे पड़ा है या चारपाई या किसी बेड वगैरह पे कोई वस्तु पड़ा है तो उसे अपने ओर आकर्षित पकड़ने की कोशिश करता है। अगर वो भारी नहीं है, हल्का वस्तु है तो उठा लेता है, उठा के सीधे अपने मुंह की तरफ ले जाता है। तो उसके जो आयु होती है वो आठ से नौ माह की आयु होती है। आठ से नौ माह की आयु के अंतर्गत वो ये क्रियाएं करने लगते हैं बच्चे। तो हमारा इसमें डी आंसर सही होगा, छत्तीस का डी आंसर हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार होता है। अगर कोई बालक जन्म लेता है तो उस समय उसका जो मस्तिष्क होता है वो कितने, कितना उसका भार होता है, कितने ग्राम का? ए तीन सौ ग्राम, बी तीन सौ पचास ग्राम, सी चार सौ ग्राम, डी चार सौ पचास ग्राम। तो दोस्तों अगर कोई बालक जन्म लेता है, कोई शिशु जो है, तो जन्म के समय जो उसका मस्तिष्क का भार होता है वो तीन सौ पचास ग्राम होता है। कितना होता है दोस्तों? तीन सौ पचास ग्राम, जो हमारा बी आंसर सही है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। प्रश्न अड़तीस, सीखने का आदर्श काल माना गया है। जो सीखने का आदर्श काल है वो माना गया है, तो किस उम्र के बालक के लिए जो बालक है, जो कोई बालक सीखता है तो उसका जो आदर्श काल है ये कौन सा अवस्था को माना गया है? तो देखते हैं हम। ए शैशवावस्था, बी बाल्यावस्था, सी किशोरावस्था, डी प्रौढ़ावस्था। तो दोस्तों सीखने का आदर्श काल जो माना गया है शैशवावस्था को माना गया है। किसे माना गया है? शैशवावस्था, जो हमारा ये आंसर सही है।
ये हमारा आंसर जो है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए। तो देखते हैं हम उनतालीसवां जो क्वेश्चन हमारा है, उनतालीसवां थर्टी नाइन। कल्पना जगत में विचरण होता है। ए शैशवावस्था, बी किशोरावस्था, सी बाल्यावस्था, डी शैशवावस्था व किशोरावस्था। तो दोस्तों कल्पना जगत में जो विचरण होता है, जो बच्चे कल्पना करते हैं, वो किस उम्र के किस अवस्था के बालक कल्पना करते हैं? तो हमारा आंसर इसमें से डी शैशवावस्था व किशोरावस्था, हमारा डी आंसर सही होगा। शैशवावस्था व किशोरावस्था जो है कल्पना जगत में विचरण करने वाला होता है, तो हमारा डी आंसर सही होगा। थर्टी नाइन का डी आंसर हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस। एक बालक पड़ोसी के घर में अपनी माँ की गोद में खेलता हुआ सो जाता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रिक लगाइए इस पे इम्पॉर्टेंट का। एक बालक पड़ोसी के घर में अपनी माँ की गोद में खेलता हुआ सो जाता है। उसकी माँ के द्वारा उसके पड़ोसी के यहाँ बिस्तर पर सुलाते ही वह रोना प्रारंभ कर देता है। आपके अनुसार बालक की आयु होगी, उस बालक की आयु क्या होगी जो एक पड़ोस के घर अपनी माँ की गोद में खेलते हुए सो जाता है? उसकी माँ जो है पड़ोस के घर, जो पड़ोसी के घर वहीं पर बिस्तर पे सुलाते हुए जो सुला देती है और सुलाने के उपरांत ही वह रोना प्रारंभ कर देता है। तो दोस्तों उस बालक की उम्र क्या होगी, लगभग उस बालक की उम्र क्या रही होगी या क्या होगी? ए देखते हैं हमारा आंसर जो इसमें दिया है, ऑप्शन ए चौबीस माह, बी बारह माह, सी दस माह और डी अठारह माह। तो दोस्तों इसमें जो हमारा आंसर सही होगा दस माह, सी हमारा आंसर सही होगा। कौन सा आंसर हमारा सही होगा इसमें? सी, दस माह का बच्चा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। बालक मुख्य मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है। बालक किस उम्र में मुख्य मुख्य रंगों की पहचान करता है? तो देखते हैं, ए पाँच वर्ष की अवस्था, बी दो वर्ष की अवस्था, सी तीन वर्ष की अवस्था और डी चार वर्ष की अवस्था। तो दोस्तों अगर बालक, कोई बालक है, अगर वो मुख्य मुख्य रंगों की पहचान करता है तो उसकी उम्र जो है पाँच वर्ष का होगा वो बालक। पाँच वर्ष के बालक में जो है मुख्य मुख्य रंगों की पहचान करने की क्षमता उत्पन्न हो जाती है। तो हमारा आंसर इसमें ए सही होगा, पाँच वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर बाईस, मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है। ए शैशवावस्था, बी बाल्यावस्था, सी किशोरावस्था, डी प्रौढ़ावस्था। तो दोस्तों मिथ्या परिपक्वता जो काल होता है उसकी अवस्था को कहा जाता है? तो बाल्यावस्था को। जो मिथ्या परिपक्वता काल कहा जाता है वो बाल्यावस्था को कहा जाता है। बी हमारा आंसर जो है सही है। बयालीसवां जो हमारा क्वेश्चन है उसका आंसर हमारा बी सही है, बाल्यावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तिरालीस नंबर, छोटे छोटे वाक्यों को बोलना तथा तीन पहियों की साइकिल चलाना यह कार्य किस अवस्था में होता है? अगर कोई बालक है अपनी टूटी फूटी भाषाओं में छोटे छोटे वाक्यों में बोलना शुरू कर देता है, या तीन पहियों की साइकिल जो खिलौना होता है, जो तीन पहियों का जिसे जिसके सहारे वह पकड़ के चलना प्रारंभ करता हो, तो वह किस अवस्था में होता है? ए शैशवावस्था, बी बाल्यावस्था, सी किशोरावस्था, डी प्रौढ़ावस्था। तो दोस्तों शैशवावस्था हमारा ए आंसर सही होगा। छोटे छोटे वाक्यों में जो बोलना तथा तीन पहियों की साइकिल चलाना यह कार्य जो है शैशवावस्था के अंतर्गत आता है। तो हमारा किस अवस्था में? शैशवावस्था। जो हमारा आंसर कौन सा सही होगा? तिरालीस का ए सही होगा, शैशवावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन चौवालीस की तरफ, कार्ल सी गैरिसन ने किस विधि का अध्ययन किया? जो कार्ल सी गैरिसन महोदय ने किस विधि का अध्ययन किया? ए क्षैतिजी विधि, बी लंबात्मक विधि, सी सांख्यिकी विधि, डी प्रयोगात्मक विधि। तो दोस्तों कार्ल सी गैरिसन महोदय ने जो है लंबात्मक विधि का अध्ययन किया। चौवालीस का जो हमारा बी आंसर सही है, लंबात्मक विधि।
कौन सा विधि? लंबात्मक विधि। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, पैंतालीसवां, निम्न में से किस घटना की ओर बालक सर्वप्रथम आकर्षित होना प्रारंभ करता है? ए प्रकाश, बी माँ, सी ध्वनि, डी भोजन। तो जो प्रकाश है हमारा ये आंसर सही है। इसमें बालक जो है सर्वप्रथम आकर्षित जो होता है प्रकाश की ओर प्रारंभ करता है। प्रकाश, कहीं लाइट का प्रकाश आ रहा है या कहीं रोशनदान, खिड़की या दरवाजे की तरफ से कोई रोशनी आ रही है तो बालक जो है उसकी तरफ जो है आकर्षित होना प्रारंभ कर देता है, उससे देखना प्रारंभ करता है। तो जो है बालक जो है सर्वप्रथम जो है प्रकाश की ओर आकर्षित होना प्रारंभ करता है, इसलिए हमारा आंसर इसमें कौन सा सही है? ए सही है, प्रकाश की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। बालक बालिकाओं को सर्वाधिक समायोजन करना पड़ता है। ए वयः संधिकाल, बी किशोरावस्था, सी शैशवावस्था, डी बाल्यावस्था। तो दोस्तों बालक बालिकाओं को जो सर्वाधिक समायोजन करना पड़ता है वो वयः संधिकाल, ये हमारा आंसर सही है। छियालीस का ये हमारा आंसर जो है वयः संधिकाल। जो वयः संधिकाल की अवस्था है वो बालक बालिकाओं को सर्वाधिक समायोजन करना पड़ता है, तो ये हमारा आंसर जो है ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक की जिज्ञासा को किया जाना चाहिए। अगर कोई बालक है, जिज्ञासु बालक कोई है, तो उसके जिज्ञासा को क्या किया जाना चाहिए, देखते हैं हम। ए दमन, बी शांत, सी उत्तेजित, डी सक्रिय। तो दोस्तों अगर कोई बालक है, बालक की जो जिज्ञासा है उसे शांत किया जाना चाहिए। बालक की जिज्ञासा को ध्यानपूर्वक उसे समझा करके शांत किया जाना चाहिए। कोई जिज्ञासु बालक है अगर उसे, तो उससे किस बारे में वो जिज्ञासा उत्पन्न कर रहा है उसके बारे में उसे बता करके विधिपूर्वक जो है उसे उस बारे में उसे समझा कर बुझा करके उसे जो है शांत कराया जा सकता है। अगर कोई बालक जो है उसे अगर जिस जिज्ञासा के उपरांत अगर वो नहीं समझ पा रहा है तो उसके बारे में वो बार बार जानने की कोशिश करेगा। तो इसके लिए जो है शांतपूर्वक जो है जिस विषय में उसका उत्पन्न हो रहा है जिज्ञासा बालक का, उसे शांतपूर्वक उसके बारे में उसे जो है गहन अध्ययन करा करके उसे शांत किया जाना चाहिए। तो हमारा बी आंसर इसमें से जो है सैंतालीस का बी जो हमारा आंसर है शांत सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, सीखना है एक जटिल। सीखना क्या है? ए जो है मानसिक प्रक्रिया, बी शारीरिक प्रक्रिया, सी सामाजिक प्रक्रिया, डी नैतिक प्रक्रिया। तो दोस्तों सीखना जो है, सीखना जो है एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है। कोई चीज़ सीख रहे हैं अगर तो सीखना एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है। तो हमारा ए आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा? अड़तालीस का हमारा ए सही होगा, मानसिक प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, उनचास का, भारत में बाल विकास की शुरुआत कब हुई? भारत में बाल विकास की शुरुआत किस ईस्वी में, किस सन में हुआ? ए 1930, बी अठारह सौ सत्तासी, सी अठारह सौ उन्यासी और डी पंद्रह सौ नब्बे। तो दोस्तों भारत में जो बाल विकास की शुरुआत हुआ वो हमारा 1930 ईस्वी से प्रारंभ हुआ। किस ईस्वी से? 1930। ये हमारा आंसर सही है। ये हमारा आंसर जो है ऑप्शन ए सही है, 1930 ईस्वी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का अंतिम क्वेश्चन। आज हम 50 क्वेश्चन का जो प्रैक्टिस सेट लाए थे मनोविज्ञान का, वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था। वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे और भी दोस्तों को वीडियो प्रोवाइड हो सके। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का जो है लास्ट क्वेश्चन, पचासवां नंबर, टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो है, टॉप फिफ्टी क्वेश्चन में अंतिम क्वेश्चन हमारा विकास प्रारंभ होता है।
ए गर्भावस्था, बी शैशवावस्था, सी किशोरावस्था, डी बाल्यावस्था। तो दोस्तों विकास जो प्रारंभ होता है वो गर्भावस्था से ही शुरू होता है। कहाँ से शुरू होता है? गर्भावस्था से ही शुरू होता है। तो हमारा पचास का जो आंसर है ये ऑप्शन हमारा सही है, गर्भावस्था। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। तो चलते चलते एक बार इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। उसके बाद हम नेक्स्ट दिन फिर टॉप फिफ्टी क्वेश्चन लाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, thank you.